बहुत सारे लोग continuous भूख कम लगना खाना नहीं पचता है पेट में दर्द रहता है भारीपन रहता है मुह में आप कई वरी देखेंगे कि खटा पानी या acid कई वरी reflect करता है तो यह सारी जो समश्या है इसके पीछे एक common reason होता है कि आपका digestion प्रॉपर नहीं है यानि आपको जो खाना है वो प्रॉपरली नहीं पचता है और जब आपको प्रॉपरली खाना नहीं पचेगा तो एक queries होती है लो commonly पूछते रहते हैं कि कोई enzymes या फिर कोई भूक को प्रमोट करने वाला syrup जिससे कि हमारा पेट ठीक रहे पेट की गर्मी ठीक हो जाए तो आज हम बात करेंगे कि Aristogym syrup की कि Aristogym syrup कौन से लोग ले सकते हैं कितना ले सकते हैं कितने दिन सक ले सकते हैं और उसके क्या side effect और क्या effect सबसे पहली बात है कि Aristogym syrup जो syrup है वो enzymes कंतेन करता है यानि Aristogym syrup के अंदर enzymes हैं और जो enzymes तीनो protein fat और carbohydrate को डाइजेशन में, इमल्सिफाई करने में यानि उसको पचाने में आपको मदद करते हैं तो एरिस्टो जाइम सीरप उन लोगों के लिए एक राइट चोईस है कि जिनको डाइजेशन का थोड़ा सा दिक्कत है, भूख कम लगती है और पेट अच्छे से साब नहीं होता है, तो ये आपके डाइजेशन को डारेक्ली प्रमोट करेगा यानि एरिस्टो जाइम आपका एंजाइम सीक्रीशन को प्रमोट नहीं करता है ये एक रेडिमेट एंजाइम आपको देता है यानि आपके बॉड़ी के अंदर यदि एंजाइम का सेक्रीशन कम है या द्यू आदर रीजन आपको डाइजेशन की कोई समश्या है तो अरिस्टो जाइम आपके डाइजेशन को प्रमोट करने में आपको मदद करेगा जिससे कि आपको अच्छी भूक लगेगी अच्छी से पेट साफ होगा अरिस्टो जाइम 10 ml सुबह साम आप खाना खाने के बाद ले सकते हैं और ये एक से तीन महिने तक लिया जा सकता है कुछ लोगों को ये वेट गेन करने में मदद करता है कुछ लोगों को ये digestion promote करने में मदद करता है और कुछ लोगों को ये constipation में भी help कर सकता है कुछ लोगों को गर्मी होती है पेट के अंदर, skin dry रहती है hair fall होता है, dry lips और dry आप finger देखेंगे नकून बॉर ड्राइ रहते हैं तो उन लोगों को ये काफी मदद करता है लेकिन मैं I personally advise के Aristogyme सीरप स्टार्ट करने से पहले आप अपने को deworm कर लीजे एक tablet, albendazole, gentil या bandi plus वो आप खाली जे रात को मीटे दूसरे और उसके बाद आप 2 spoons Aristogyme एक से तीन महीने तक ले सकते हैं 10 ml with the water after meal आपको properly भूक लगेगी लेकिन make sure करिए कि आप dependent नहों इस सीरप के उपर आप अपनी life style को modify करिए आप अपने food को ठीक करिए कुछ exercise बयायाम करिए पूरी नींद लीजे और खाने को properly time से लीजे चवा के खाने को खाईए तो ये basic जो चीजे हैं उसके लिए कोई shortcut नहीं है अरिस्टो जाइम जो आपकी basic बुन्यादी चीजे हैं lifestyle से related या food से related उनको तो आपको ठीक करना ही पड़ेगा उसमें आपका जो सीरप है ये कुछ बहुत बड़ी मदद नहीं कर सकता बट यस कुछ हद तक आपको ये help देगा और कुछ दिन तक एक से तीन महीने आप ये अरिस्टो जाइम सीरप ले सकते हैं थैंक यू बेरी मिच और टेक के ज़र्स